1% TDS आपकी crypto ट्रांजैक्शन पर कट होना स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट जुलाई से और सभी एक्सचेंज को ये इंस्ट्रक्शन पहुंच गया है गवर्नमेंट की तरफ से कैसे 1% TDS कटेगा। और इसके साथ फाइनेंशियल ईयर के एंड में आपको 30% टैक्स पे करना होगा crypto इनकम के ऊपर। आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कैसे 1% TDS कटेगा। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। Coindcx एक्सचेंज ने एक आर्टिकल में अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कैसे 1% TDS कट होगा। सबसे पहले जानते हैं थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट जो crypto बिल में इंक्लूड है। फर्स्ट है, जो भी इनकम आपकी crypto के थ्रू होगी उस पर आपको 30% टैक्स पे करना होगा साल के आखिर में। सेकंड है, 1% TDS कटेगा किसी भी crypto ट्रांजैक्शन वैल्यू पर। थर्ड एंड लास्ट है, अगर आप किसी को crypto गिफ्ट करते हो तब रिसीव करने वाली पार्टी को crypto tax पे करना होगा उसके ऊपर। अब जानते हैं 1% TDS कब और कैसे कट होगा। अगर आप इंस्टा स्पॉट बाय और क्विक बाय करते हो तो उस पर TDS एप्लीकेबल नहीं होगा, बट जैसे ही आप crypto को सेल करते हो तब टोटल सेलिंग वैल्यू पर 1% TDS कटेगा। इसके अलावा अगर आप INR की जगह USDT के थ्रू crypto बाय करते हो तब आपको बाइंग एंड सेलिंग दोनों पर 1-1% TDS कट होगा। मतलब अगर आप INR की जगह कोई भी अनदर पेयर के थ्रू बाय करते हो तो आपको 2% TDS देना होगा। इसलिए आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी कि आप INR के पेयर में ही ट्रेड करें, जिससे कि आपको एक्स्ट्रा 1% TDS पे ना करना पड़े। और अगर आप मार्जिन का यूज़ करते हैं ट्रेडिंग करने के लिए तब आपको मार्जिन लॉन्ग पर भी 1% TDS कटेगा और मार्जिन शॉर्ट पर भी 1% TDS कटेगा। लैंड एंड अर्न पर कोई TDS नहीं कटेगा। इसके अलावा फ्यूचर में भी आपका कोई TDS नहीं कट होगा। अब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं जिससे आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि 1% TDS कैसे कट होगा। यहाँ आप देख सकते हैं, अगर आपके पास 40 लाख का bitcoin है और आप उसे सेल करते हो तो आप देख सकते हो 1% TDS कटने के बाद आपको उनतालीस लाख बावन हज़ार रुपये मिलेंगे। आप ऑर्डर डिटेल में इसे चेक कर सकते हो। आपकी ऑर्डर वैल्यू बनती है 40 लाख, एक्सचेंज फीस है 0.2% जो बनती है आठ हज़ार रुपये, 1% TDS बनता है चालीस हज़ार रुपये। आपको टोटल रुपीज़ मिलेंगे एक्सचेंज फीस और 1% TDS कट होने के बाद उनतालीस लाख बावन हज़ार रुपये। ये एग्जाम्पल था जब आप INR के थ्रू ट्रांजैक्शन करते हो, बट अगर आप USDT pair में ट्रांजैक्शन करते हैं तो मैंने आपको बताया था बाइंग एंड सेलिंग दोनों में एक एक परसेंट TDS कटेगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हो, अगर आपको चालीस हज़ार डॉलर पर आधा bitcoin बाय करना है तब आपको बीस हज़ार की जगह बीस हज़ार दो सौ चालीस USDT पे करने होंगे। ऑर्डर वैल्यू में आप देख सकते हो ट्वेंटी थाउजेंड ऑर्डर वैल्यू है जिस पर 0.2% फीस एक्सचेंज ले रहे हैं जो बनती है चालीस डॉलर। वन परसेंट TDS बनता है दो सौ डॉलर और आपका टोटल पेएबल अमाउंट होगा बीस हज़ार दो सौ चालीस यूएसडीटी। और इसी तरह से 1% TDS आपका सेल करने पर भी कटेगा। यहाँ पर गवर्नमेंट चाहती है crypto इन्वेस्टर्स आईएनआर में ही ट्रेड करे, जिससे उनके लिए टैक्स अप्लाई करने में इजी रहे। अब जानते हैं गवर्नमेंट का क्या पर्पज़ है 1% TDS डिडक्ट करने के पीछे। 1% जो TDS है उस वजह से गवर्नमेंट को पता चल जाएगा आपके crypto पोर्टफोलियो की वैल्यू क्या है और आप कितनी इनकम जनरेट कर रहे हो crypto के थ्रू। और साल के आखिर में जब आप 30% टैक्स पे करोगे अपनी crypto इनकम पर, इन केस आप प्रॉफिट कर पाते हो crypto ट्रेडिंग करके, तब आपको जितना भी TDS पूरे साल में कटा होगा उसे या तो आपके टैक्स में एडजस्ट कर दिया जाएगा या फिर आपको सारा TDS रिफंड कर दिया जाएगा। यह था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।